हेलो एवरीवन, नमस्कार, welcome back again to Proxy Gyan. मैं आपका एजुकेटर सैयद शाहबाज दिल से स्वागत करता हूं हमारे Proxy Gyan के यूट्यूब चैनल पे। तो दोस्तों, इंपॉर्टेंट रिवर्स के बारे में आज हम पढ़ रहे थे। कॉन्टिनेंट जितने भी थे सारे के सारे, जो दुनिया के सारे इंपॉर्टेंट रिवर्स मैं आपको बता रहा हूँ, तो उसी का आज कंटिन्यूएशन रहेगा दोस्तों लेक्चर। तो चलिए शुरू करते हैं बिना किसी देरी के। एंड शुरू करने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि आप हमारे चैनल को प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर दीजिए एंड नोटिफिकेशन बेल आइकॉन को भी ऑन कर लीजिएगा ताकि टाइम टू टाइम आपको इसका नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो आज की जो पहली इंपॉर्टेंट रिवर है वो है साओ फ्रांसिस्को दोस्तों। इसका सोर्सेस रहेगा साउथ वेस्ट मिनास गिरियास जो कि ब्राज़ील में है ये, ओके। एंड इसका आउटफ्लो रहेगा अटलांटिक ओशन, अप्रॉक्सीमेटली लेंथ है 3198, ठीक है। सो ब्राज़ील में इसका ओरिजिनेट होता है दोस्तों and finally it will go and meet into the Atlantic Ocean. तो यहाँ पे आप देख सकते हैं this is the Sao Francisco river और अटलांटिक ओशन में जाके ये मिल रही है। इसका ओरिजिन कहाँ पे है? ब्राजील, याद रख लीजिए। नेक्स्ट देखते हैं Yukon, sources junction of Lewis and Pelly river, Yukon territory, Canada दोस्तों, कनाडा की रिवर है। Outflow is Bering Sea, length is 3185 kilometres, ठीक है। तो this is ये जो ब्लू लाइन आप देख रहे हैं तो यही है रिवर हो, युकॉन रिवर इसे आ, कहते हैं। एंड आउटफ्लो कहाँ पे जाके मिल जाती है? ये बेरिंग सी में जाके मर्ज हो जाती है, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं Saint Lawrence, sources is Lake Ontario दोस्तों, outflow Gulf of Saint Lawrence and approximately 3058 kilometres रहेगी। सेंट लॉरेंस के बारे में हम लोगों ने जब इंपॉर्टेंट लेक्स पढ़ा था उस वक्त मैंने आपको बताया था दोस्तों, एक कमर्शियल शिपिंग रूट है ये, ओके। सो इसका ओरिजिन कहाँ पे होता है? लेक ओंटारियो के पास होता है, राइट। एंड आउटफ्लो कहाँ पे जाके मिल जाती है ये? Gulf of Saint Lawrence, okay. This is the Gulf of Saint Lawrence, यहाँ पे जाके मर्ज हो जाती है। अल्टीमेटली वो जो है अटलांटिक ओशन में ही जाके मिलती है, बट उससे पहले गल्फ ऑफ सेंट लॉरेंस है, ओके, वहाँ पे जाके मर्ज हो जाती है and 3058 kilometres. Next Rio Grande, sources is San Juan mountains Colorado, outflow Gulf of Mexico and approximate length is 3034, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हैं रियो ग्रांडे रिवर, आउटफ्लो कहाँ है इसका? गल्फ ऑफ मेक्सिको में जाके मिलती है दोस्तों, राइट। और सान जुआन माउंटेन जो ऊपर की तरफ है यहाँ से इसका ओरिजिन होता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं ब्रह्मपुत्रा रिवर इंडिया की बात करें, sources is Himalayas, okay, outflow is Ganga river and approximately 2897 kilometres दोस्तों, ठीक है। सो ब्रह्मपुत्रा रिवर का ओरिजिन आप सभी को पता है, सी हिमालय से इसका ओरिजिन होता है एंड फाइनली ये जो है अरुणाचल प्रदेश से होते हुए एक शार्प बेंड लेते हुए it will enter into the India, okay. और उसके बाद जो है जो गंगा रिवर से मिलके finally it will merge into the Bay of Bengal. But वही गंगा रिवर को अगर बांग्लादेश में क्या कहते हैं दोस्तों, पद्मा रिवर कहा जाता है, ठीक है। तो पद्मा में रिवर में मिलना और गंगा मिलना दोनों भी एक ही है और finally it will merge into the Bay of Bengal. उसके बाद आती है Indus river, sources Himalayas, outflow is Arabian Sea, approximately 2897।
सेवन किलोमीटर्स, ठीक है। So this is the Indus river और ये इंडिया से होते हुए पाकिस्तान में जाके, ओके, वहाँ से अरेबियन सी में जाके गिरती है। और इसका जो सोर्सेस कहाँ पे है, ये, अ, हिमालय से है और बहुत सारे ट्रिब्यूटरीज हैं इसके, झीलम हो गया, चिनाब हो गया, रवि हो गया, सतलुज हो गया, राइट। तो इसके, अ, ट्रिब्यूटरीज हैं, आपने बहुत बार पढ़ा होगा। और उसके बाद ये इंडस वाटर ट्रीटी भी साइन हुआ था इंडिया और पाकिस्तान के साथ। तो ये थोड़े इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो मैं इसके साथ जुड़े हुए मैं आपको बता रहा हूँ। उसका दनुबे आती है, सोर्सेस ब्लैक फॉरेस्ट जर्मनी में है दोस्तों। Outflow is Black Sea, length is 2842 kilometres. Okay, so this is the Danube, red line आप जो देख रहे हैं, this is the Danube river दोस्तों। फाइनली जाके कहाँ पे मिल जाती है ये, ब्लैक सी पे जाके मिल जाती है। और यहाँ पे इसका ओरिजिन है ब्लैक फॉरेस्ट जर्मनी में। नेक्स्ट देखते हैं Euphrates, this is also very important. Okay, confluence of Murat Nehri and Karasu rivers Turkey में है दोस्तों। आउटफ्लो इसका शतात अल अरब में जाके मिल जाती है and approximate length is 2799, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं this is the Euphrates river. Next देखते हैं Darling, okay, sources is central part of Eastern Highlands Australia की है ये। Outflow is Murray river, approximate length is 2739। So this is the Darling river, यहाँ पे आप देख सकते हैं। और एक इंपॉर्टेंट है डार्लिंग बेसिन भी फॉर्म होता है, उससे, अ, जाके कई सारे छोटे-छोटे रिवर्स भी, अ, ओरिजिनेट होती हैं। Okay, so central part of जो हाईलैंड्स हैं ऑस्ट्रेलिया के, वहाँ से इसका ओरिजिन होता है दोस्तों, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं जाम्बेजी रिवर। इसका सोर्स जो है कहाँ पे है, जाम्बिया में है। Outflow is Mozambique channel, approximately 2736 kilometres, ठीक है। This is the Mozambique channel और यहाँ पे जाके ये रिवर मर्ज हो जाती है। इसका ओरिजिन कहाँ पे है, जाम्बिया में, इसका जाम्बिया कंट्री है, वहाँ से इसका ओरिजिन होता है and it will flow to the Mozambique and merge into the Mozambique channel. So this is about today's lecture. आज के टेस्ट 10 इंपॉर्टेंट रिवर्स हम लोगों ने देख लिए। तो चलिए मिलता हूँ मैं आपको अगले लेक्चर में कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद। Take care, stay safe, stay healthy. Thank you so much.